आज मैं समस्त्र देश्वांचियों की तरप से संत शुरोमणी आचार्यस्री एकस्वांट पुझ्य विद्यासागर्जे महाराज को स्रध्धा पुर्वक आधर पुर्वक नमन करते हुए स्रध्धान्जली देता हूँ उनके समय लेखन समाधिस्त होने की सूचना मिलने के बाद उनके अन्युआई शोक में हैं हम सभी शोक में हैं और मेरे लिए तो यह एक व्यक्तिकत छती जैसा है वर्षों तक मुझे व्यक्तिकत रुप से अनेक बार उनसे मिलने का उनकी दर्शन करने का उनके मारत दर्शन प्राप्त करने का आउसर मिला है कुछी महीने पहले ऐसा ही मन कर गया था मेरे प्रवास कारकम को बदल करके बहुत सुबह सुबह में उनके पास पहुँच गया था तब पता नहीं था कि मैं दुबारा उनके दर्शन नहीं कर पहुँगा यह मेरा सुबहागे रहा है कि पिछले पचास से भी ज्यादा वर्षों से मुझे देश के घणमान्या अध्यात्मिक मुर्थियों के निकट रहने का उनके आशिरवाद पारने का अउसर रहा है और इसलिए मैं उस अध्यात्मिक जगत की उस शक्ति को भलीपाती जानता हूँ समझता हूँ अनुभव करता हूँ आपको सुरकर का अशिर होगा कि वे तो दिगंबर परंपरा से थे उनका जीवन कैसा होता है हम जानते हैं लेकिन शायद ही कोई ऐसी महत्वपुन घटना ऐसी नहीं होगी या मेरी तरब से कुछ महत्वपुन किसी काम में मेरा सम्मन्द आया हो 24 गंटे के भीतर भीतर उसका एनालिसिस करके मुझे उनका संदेश आता था इने कितने जागरुक थे और अपनी विराठ आध्यत में क्या आत्रा है और उसके बाद भी वो हम सब को हमेशा प्रेणा देते रहे हैं जीवन भर उतनी सम्मेता के साथ उनका लोगों को मिलना उन्होंने हमारी युवाओं को परंपराओं से जोड़ा गरीबों तक सिक्षा और स्वास्त की सुविधाय को चाई उनका पूरा जीवन उस व्यक्ते के लिए प्रेणा जसा है जिसने गरीबों और वन्चितों के लिए काम करने का संकल्प लिया है आज ब भारत प्रगती के पत पर आगे बढ़ रहा है मुझे विश्वाथ है तो उनके सिध्धाम्त और उनका अशिर्वाद ऐसे ही भारत भूमी को प्रेणा देता रहेंगे